नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। आज है 5 अगस्त 2023। तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, पटना समेत 13 जिलों में बारिश, बिजली का अलर्ट। 5 अगस्त तक दक्षिण बिहार में अच्छी बारिश होगी, 6 के बाद उत्तर में शिफ्ट होगा मानसून। बिहार में पटना समेत 13 जिलों में बारिश और बिजली को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। पटना, बक्सर, भोजपुर, कैमूर, रोहतास, अरवल, औरंगाबाद, सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया और कटिहार में आज बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक 5 अगस्त तक दक्षिण बिहार में अच्छी बारिश होगी। वहीं 6 अगस्त से उत्तर बिहार में मानसून रफ्तार पकड़ेगा। इसके बाद उत्तर बिहार में बारिश के आसार बढ़ेंगे। बारिश होने से प्रदेश के कई जिलों के तापमान में तेजी से बदलाव आया है। पटना में पिछले तीन दिनों में अधिकतम तापमान में पाँच डिग्री तक की कमी देखने को मिली है। मौसम विभाग के आंकड़े के अनुसार 31 जुलाई को पटना के अधिकतम तापमान सैंतीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। ट्रैफिक नियम तोड़ने वालों पर सख्त एक्शन की तैयारी, ड्राइविंग लाइसेंस भी किया जाएगा कैंसिल, नंबर प्लेट से छेड़छाड़ वालों पर होगी खास नजर। पटना में गलत तरीके से वाहन चालकों पर नकेल कसने की तैयारी कर ली गई है। बेली रोड और डाक बंगला चौराहे के अलावा शहर के अन्य स्थानों पर चालान काटने का निर्देश दिया गया है। परिवहन सचिव ने ये निर्देश दिया है, नंबर प्लेट लगाकर वाहन चलाने वाले चालकों पर कार्रवाई करें। नंबर प्लेट की टेम्पर, टेम्परिंग या फिर मॉडिफाइंग करा लेने की वजह से सही वाहन मालिक का पता नहीं चल पाता है। ऐसे में नंबर प्लेट लगातार क्रिमिनल एक्टिविटी भी करते हैं। परिवहन सचिव ने पटना ट्रैफिक एसपी को निर्देश दिया है कि गंगा पथ, अटल पथ और दीघा एम्स रोड में रैश ड्राइविंग और ओवर स्पीडिंग करने वाले वाहन चालकों पर विशेष रूप से कार्रवाई करें। परिवहन सचिव रैश ड्राइविंग और ओवर स्पीडिंग करने वाले वाहन चालकों का ड्राइविंग लाइसेंस निलंबन करने की दिशा में भी कार्रवाई करें। उनासी सौ चौदह शिक्षकों पर चला के के पाठक का हंटर, हुई ये कार्रवाई। बिहार में शिक्षा की व्यवस्था सुधारने के लिए अपर मुख्य सचिव के के पाठक जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं। स्कूलों का निरीक्षण के साथ साथ कॉल सेंटर और अन्य रणनीतियों के तहत अभियान चलाए जा रहे हैं। स्कूलों में शिक्षक और छात्र छात्राओं को उपस्थिति को लेकर भी कड़े निर्देश दिए गए हैं। इस बीच के के पाठक ने उनासी सौ चौदह शिक्षकों को कार्रवाई कर दी है। इन शिक्षकों का वेतन काट लिया गया है। के के पाठक के आदेश के अनुसार पहली जुलाई से लेकर पहले अगस्त के बीच राज्य भर में स्कूलों का निरीक्षण किया गया। 26 दिन के निरीक्षण अभियान के दौरान सात हजार नौ सौ चौदह शिक्षक बगैर किसी सूचना के स्कूलों से गायब गए। निरीक्षण के दौरान गायब पाए गए शिक्षक पर अब कार्रवाई की जा रही है। विभाग के आदेश पर इन शिक्षकों की वेतन काट ली गई है।
पटना से हावड़ा महज साढ़े छह घंटे में इस रूट पर 130 की स्पीड से दौड़ेगी वंदे भारत एक्सप्रेस। बिहार की राजधानी पटना से पश्चिम बंगाल के हावड़ा के बीच प्रस्तावित वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन महज साढ़े छह घंटे में दोनों शहरों की दूरी तय करेगी। हावड़ा पटना रेलखंड की यह सबसे तेज गति की ट्रेन होगी। ट्रेन की अधिकतम रफ्तार 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक रहेगी। पटना के राजेंद्र नगर कोचिंग कॉम्प्लेक्स में ट्रेन में कमीशन कमीशन का काम तेजी से हो रहा है। हालांकि इसके ठहराव, इसकी गति और किराया को ट्रायल रद्द के बाद ही अंतिम रूप दिया जाएगा। अगस्त के दूसरे सप्ताह में ट्रायल की उम्मीद है। रेस्टोरेंट खोलने में मदद करेगी नीतीश सरकार, देगी 50 लाख रुपए। पर्यटन स्थल को जोड़ने वाले राजमार्गों के किनारे रेस्टोरेंट खोलने पर राज्य सरकार 50 लाख रुपए तक की मदद करेगी। रेस्टोरेंट के साथ ही यहां पार्किंग, वाहन चार्जिंग स्टेशन, गैराज, पेयजल, शौचालय की सुविधा भी मुहैया कराई जाएगी। पर्यटन विभाग ने इसके लिए राज्य भर के 23 राजमार्गों का चयन किया है। सभी सुविधा संपन्न सत्कार केंद्रों की चार श्रेणियां तय की गई है। इसके लिए आवेदन 7 अगस्त से शुरू होगा। पर्यटन सचिव अभय कुमार सिंह ने गुरुवार को ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि बिहार मार्गीय सुविधा प्रोत्साहन योजना के तहत ये मदद दी जाएगी। PMmodi बिहार को देंगे 1005 करोड़ की सौगात, बदलेगी इन 12 स्टेशनों की सूरत, मिलेगी एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत समस्तीपुर रेलवे मंडल के 12 स्टेशनों का पूर्ण विकास होगा। इन योजना के तहत स्टेशनों के मुख्य भवन को उस स्टेशन के ऐतिहासिक महत्व को ध्यान में रखते हुए भव्य आकार दिया जाएगा। यात्रियों को एयरपोर्ट जैसी सुविधा मिलेगी। ई योजना पर लगभग 105 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 6 अगस्त को वर्चुअल मोड में दिल्ली से ऑनलाइन शिलान्यास करेंगे। इसके लिए मंडल प्रशासन द्वारा तैयारी पूरी कर ली गई है। समस्तीपुर मंडल के 12 स्टेशन दरभंगा, सीतामढ़ी, बापूधाम, मोतिहारी, सहरसा, नरकटियागंज, समस्तीपुर, सगौली, सलौना, बनमनखी, मधुबनी, सकरी एवं जयनगर रेलवे स्टेशन का विकास कार्य किया जाना है। राहुल गांधी को एससी से राहत मामले में बोले तेजस्वी यादव, दुष्प्रचारित तंत्र को झटका। मोदी सर ने मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मिली राहत पर बिहार के डिप्यूटी सीएम यानी तेजस्वी यादव ने भी अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय का राहुल गांधी जी के संदर्भ में लिया गया फैसला स्वागत योग्य है। अगर भाजपा के दुष्प्रचारी एवं कॉम्प्रोमाइज तंत्र को ये झटका नहीं लगता तो कई और विपक्ष नेताओं को ये साजिशों व षड्यंत्रों के तहत विधायिका से बाहर रखने की जालसाजी जारी रखते।
पटना में 15 अगस्त को जेपी गंगा पथ गायघाट तक होगा चालू, फिनिशिंग का काम अंतिम चरण में। पटना के गायघाट तक 15 अगस्त को जेपी गंगा पथ चालू हो जाएगा। गायघाट तक जेपी पथ का फिनिशिंग का काम अंतिम चरण में है। जेपी गंगा पथ का गायघाट के पास चढ़ने व उतरने के लिए रैंप तैयार हो गया है। जेपी गंगा पथ में गायघाट तक चालू होने से दीघा से गायघाट तक आने जाने वाले लोगों को सुविधा होगी। दीघा से गाय गायघाट तक एक बारह दशमलव पाँच किलोमीटर की दूरी बीस से पच्चीस मिनट में तय कर लेंगे। गांधी मैदान से गायघाट आने जाने में अशोक राजपथ से एक वैकल्पिक रास्ता तैयार होने से जाम की समस्या से लोगों को राहत मिलेगी। पटना में हजारों आशा कार्यकर्ताओं ने किया प्रदर्शन। राजधानी पटना के गर्दनी बाग में गुरुवार को नौ सूत्री मांगों को लेकर हजारों की संख्या में आंदोलन आशा कार्यकर्ताओं व फैसिलिटेटर सड़कों पर उतरी। इस दौरान धरना स्थल पर हजारों की संख्या में पहुंची आशा कर्मियों ने आशा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के बैनर तले अपनी मांगों को लेकर जमकर नारेबाजी की। इस प्रदर्शन में शामिल होने के लिए राज्य के विभिन्न जिलों से आशा वर्कर्स पहुंच पहुंच चुकी थी। इस प्रदर्शन में आशा कार्यकर्ताओं के साथ भाकपा माले के विधायक भी शामिल थे। वहीं प्रदर्शन कर रही एक कार्यकर्ताएं ने कहा कि हम दिन और रात देखे बिना 24 घंटे काम करते हैं, लेकिन स्वास्थ्य विभाग के अन्य कर्मचारियों को जैसी सुविधा मिलती है वो हमें नहीं दी जाती है। हमें भी सभी सुविधा का लाभ मिलना चाहिए, हमारे लिए भी रहने की व्यवस्था होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हम 30 दिन काम करते हैं और सरकार हमें एक दिन में तीन सौ रुपये देती है। वहीं एक मजदूर को भी एक दिन काम करने के लिए पाँच सौ रुपये दिए जाते हैं। सोलह दिन में पौने दो करोड़ श्रद्धालु पहुंचे राजगीर। रात में देखने बन रहा है मालमास मेले की रौनक। विदेश से भी आ रहे हैं पर्यटक। उमस भरी गर्मी के बावजूद मलमास मेले की रौनक में कोई कमी देखने को नहीं मिल रही है। प्रत्येक दिन लाखों की संख्या में पर्यटक राजकीय राजगीर मलमास मेले में पहुंच रहे हैं। बिहार के अलावे देश और विदेश से भी पर्यटक राजगीर में लगे मलमास मेला में आ रहे हैं। बिहार सरकार और जिला प्रशासन की तरफ से किए गए बेहतर प्रबंध का ही नतीजा है कि सोलह दिनों में ही राजगीर आने वाले पर्यटकों की संख्या पौने दो करोड़ की है। राजकीय राजगीर मलमास मेला में रात्रि के समय ड्रोन से ली गई तस्वीर मन मोह ले रही है। रंग बिरंगी रोशनी से जगमग राजगीर श्रद्धालु एवं पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। पूरे राजगीर क्षेत्र में सतरंगी लड़ियों से सजाया संवारा गया है। झूलों में लगी लाइटें आकर्षण का केंद्र बना है। बिहार के सरकारी स्कूलों में सिर्फ 20 प्रतिशत छात्र होते उपस्थित। कोविड के बाद कई बच्चे पढ़ना लिखना भूल गए। सर्वे में कोई कई चौंकाने वाली बात आई सामने। बिहार के विकास में शिक्षा एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। जन जागरण शक्ति संगठन द्वारा एक सर्वे किया गया, जिसमें बिहार के सरकारी स्कूलों की स्थिति का जायजा लिया गया।
इसमें बच्चे कहाँ हैं? सर्वे में कोई चौंकाने वाली बात सामने आई है। स्कूलों में उपस्थित बेहद कम है। सर्वेक्षण के दिन बमुश्किल 20 प्रतिशत छात्र उपस्थित थे। शिक्षक नियमित रूप से स्कूल रजिस्टरों में उपस्थिति के आंकड़े बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं, लेकिन बढ़े हुए आंकड़े भी बहुत कम है। अब निजी स्कूलों अगर पोशाक पुस्तक खरीदने की शर्त रखी तो मान्यता खत्म। निजी स्कूल अगर यूनिफॉर्म, पुस्तकें व स्टेशनरी आदि निर्धारित दुकान से खरीदने के लिए अभिभावकों पर दबाव डालते हैं तो उसकी मान्यता रद्द कर दी जाएगी। सीबीएसई ने 1 अगस्त को सभी स्कूलों को ये हिदायत दी है कि बोर्ड ने कहा कि अगर अभिभावक यदि इसकी शिकायत बोर्ड के पास करेंगे तो ऐसे स्कूल पर सख्त कार्रवाई होगी। बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि स्कूलों के खिलाफ एप्लीकेशन बाईलॉज 2018 के अनुरूप कार्रवाई की जाएगी। बोर्ड ने ताजा फरमान से ये साफ है कि स्कूल अब न तो किताब व पोशाक खुद बेच पाएंगे और न ही अपनी पसंद की दुकान बताएंगे। बिहार में बीएड के लिए दो दशमलव नौ जीरो लाख लोग लोन मिलेगा। बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत बीएड करने वाले अधिकतम दो दशमलव नौ जीरो लाख व आईटीआई डिप्लोमा करने वालों को अधिकतम दो लाख तक का लोन मिलेगा। शिक्षा विभाग ने सभी जिला प्रबंधन सह परामर्श केंद्र को निर्देश भेज दिया है। बिहार में सरकारी स्कूलों में पहले से आठवीं तक अब मासिक मूल्यांकन होगा। सूबे के सरकारी स्कूलों में अब एक से आठवीं तक की कक्षाओं में मासिक मूल्यांकन होगा। अब ये अप्रैल, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, नवंबर, जनवरी और फरवरी में किया जाएगा, यानी साल में आठ माह बच्चों का मूल्यांकन होगा। इसमें कक्षा एक के बच्चों का मौखिक और लिखित रूप से मूल्यांकन होगा। बिहार में अब वार्ड सदस्य ही करेंगे नल जल योजना की देखरेख। पंचायती राज के अधीन संचालित नल जल की सभी योजनाओं का हस्तांतरण लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग में किया जा रहा है। आधे से अधिक योजनाओं का हस्तांतरण हो चुका है। अब पीएचईडी ने निर्णय लिया है कि इन योजनाओं का रखरखाव पहले की तरह संभवित वार्ड के निर-, निर्वाचित सदस्य या उनके द्वारा चिन्हित प्रतिनिधि ही करेंगे। पूर्व में संचालित अंठावन हजार ग्रामीण वार्डों की सड़सठ हजार तीन सौ नल जल योजनाओं के रखरखाव के लिए वार्ड सदस्य को अनुरक्षक के रूप में रखा गया था। सुबह शाम पेयजल आपूर्ति कराना उनकी जिम्मेदारी थी।